जोनी ने वड़ी शॉट मानने की कोशिश की और गेंड मिस कर दिया तो अब पाँच बॉलों में पंद्रा पाँच बॉलों में पंद्रा रंज इरंगा की कोशिश यही रहेगी कि बल्ले बास से जितना दूर गेंड रखा जाए उतना अच्छा क्योंकि उनके रेडार में यहां गेंड कहीं आ गई तो जितनी सोर से फल्ला घुमाते बाउनरी के बाहरी जाके गेंड गिरेगी दोनी ने च्छे मार दिया वाह वाह और हमारी जाम तॉमेंटी करेंगे उसकी च्छत्य उपर गेंड आके गिरा क्या शौट क्या फ्लेर है पेशर में क्या लाजवाब छट्का रसीट किया है और यही हम बात कर रहे थे कि उनके रेडार में अगर गेंड आ गई तो फिर बाउनरी के बाहरी जाके गिरेगी वो केंड इतना दम खम छोग देते हैं हर एक शौट में यह खुबी है माइंडर सिंग धौनी की उचाई और दूरी दोनों आसानी से हासिल कर लेती है वो केंड जब संपर्क बल्ले के बीचो बीच होता है यह देखिए कमार का शौट बरपूर शौट एमेस धौनी का तो आप बात कुछ बनती हुई नौ रंस और चार बॉल एरंगा अब परिशान होंगे अब प्रेशर पड़ा है एरंगा पे और स्रीलंका पे एमेस धौनी फिर से तयार है बड़ी शौट के लिए कवर के उपर से चार रंस मिलते हैं या नहीं मिलते हैं चार रंस एमेस धौनी जवाब नहीं है पाँच रह गए और तीम रंस जैसे के कैलकुलेटर फिट है उनके जेन में जैसे के फील्ड फिट है एमेस धौनी के जेन में फैन्स खुशी से जूम उठे यकीन नहीं आ रहा ला जवाब इनिंग्स खेले और क्या बेंटिंग कर रहे हैं जैसे प्रेशर पढ़ा है मेंस दोनी ने अपनी क्लास दिखाई है यही वज़ा है कि यह कभी विचलित नहीं होते कभी खबराते नहीं कभी हताश नहीं होते क्यूंकि इनको अपनी काबलियत पे भरोसा है यह खुबी है महिंदर सिंग्धोनी की दबाओ अब पढ़ चुका है इरंगा पे और वो जाला अनुबबी है नहीं इसका फाइदा उठाएंगे यह भारतिक अप्तान तीन गेर ने पाच रंग जीत से दूर सिरफ एक शॉट की बात है यहां एक बाउंडरी भी निकल आई तो स्कोर बराबर हो जाएगा हमला फेर होगा एमेस दोनी तयार सीदी शॉट चैरेंज फ्लाट भारत फाइनल जीत गया भारत फाइनल जीत गया एमेस दोनी जीत गया माइडस टच लफ्स मेरे पास नहीं है कि मैं यह बता सकूं कि एमेस दोनी ने क्या जादू दिखाया यहां पर एक हरवा मैच जीते हैं और यह सिरफ एमेस ही कर सकते हैं जादूई ताकत है इनमें और इनका जहें जितनी बड़ी मुश्किल सिचुएशन हो उतना ही साफ काम करता है क्लारिटी होती है कहा इन्होंने शॉट लगानी है और भारत ने कमाल फाइनल जीता है एक विकेट से एमेस दोनी में एक कमाल कर दिया जहां इनके शब्द कोश में असब्धा शब्दी नहीं है क्लारिटी नहीं है